नए विस्तारित पार्लिमेंट का उद्गाटन होने जा रहा है। दुर्वाग्य की बात यह है कि केंदर में RSS BGP की सरकार है। RSS BGP की सरकार जो है वैदिक धर्म की पचारक है और उसी को मानती है। वैदिक धर्म के अंदर ना मैलाओं को स्तान है ना अधिवासियों को स्तान है। देश के राश्टपती जो है वो दुरोपती मुर्मू है एक मैला है और एक अधिवासी है। RSS BGP की विचारधारा में ये दोनों भी इनसान नहीं ऐसी परशिती है। और वो ही दोबारा दिखाई देता है कि दुरोपती मुर्मू प्रेसिडेंट होने के बाद भी नए पर्लेमेंट का उधातन उनके हाथ से ना उते हुए। BGP अपने ही व्यक्ति से कर रही है पदान मंत्री मनरे नमोडी से। हम इसकी निंदा करते हैं और देशवर में आजिवासियों को जो संदेश दिया जा रहा है कि उनको को इस्तान नहीं है। आस्वासिक करते आजिवासियों को कि 2024 में इनको हराके दोबारा उगातन जो है प्रेजिडेंट द्रोपती मुर्मू से ही होगा। यह वंजित बहुजना गारी आपको अस्वासिक करती है जहें।